IPL 2021 में केकेआर और आरसीबी के बीच खेले गए इकतीसवें मुकाबले में कप्तान विराट कोहली की टीम आरसीबी को करारी हार का सामना करना पड़ा है। इस शानदार जीत के साथ केकेआर की टीम भी प्लेऑफ की रेस में बनी हुई है, लेकिन विराट कोहली के लिए अब मुश्किल खड़ी होती दिख रही है। आपको बता दें कि टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी आरसीबी के बल्लेबाजों ने केकेआर के सामने घुटने टेक दिए। बतौर सलामी बल्लेबाज उतरे कप्तान विराट कोहली मात्र पाँच रन बनाकर आउट हुए। विराट कोहली की इस घटिया बल्लेबाजी के बाद उनकी खूब आलोचना हो रही है। यहाँ तक कि उन्हें टीम इंडिया से भी बाहर करने की मांग उठ रही है। कुछ क्रिकेट फैंस अब तो विराट कोहली को संन्यास लेने की सलाह दे रहे हैं। विराट कोहली के अलावा बतौर सलामी बल्लेबाज उतरे देवदत्त पडिक्कल भी 22 रन के स्कोर पर चलते बने। कुल इक्यावन रन के स्कोर तक विराट कोहली, देवदत्त पडिक्कल और श्रीकर भरत जैसे तीन दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद आरसीबी की टीम को स्टार बल्लेबाज एबी डिविलियर्स और ग्लेन मैक्सवेल से तूफानी पारी की उम्मीद थी, लेकिन केकेआर के गेंदबाजों के सामने डिविलियर्स और मैक्सवेल की भी एक न चली। आमतौर पर मैदान पर उतरते ही ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करने वाले ग्लेन मैक्सवेल कुल 17 गेंदों का सामना करने के बावजूद मात्र 10 रन बनाकर चलते बने, जबकि एबी डिविलियर्स शून्य रन पर आउट हुए। कुल तिरसठ रन के स्कोर पर एबी डिविलियर्स और ग्लेन मैक्सवेल के आउट होने के बाद आरसीबी की बल्लेबाजी दबाव में आ गई। जवाब में कुल बानवे रनों के छोटे लक्ष्य का पीछा करने उतरी केकेआर की तरफ से बतौर सलामी बल्लेबाज उतरे शुभमन गिल और वी श्रेयस ने जमकर आरसीबी के गेंदबाजों की खबर ली। जी हां, आपको बता दें कि शुभमन गिल की तूफानी बल्लेबाजी देखकर आरसीबी के कप्तान विराट कोहली मैदान पर ही रो पड़े।